गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 143 आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए। मैथ्स की है, क्लास लिखिए, डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। दिया है चित्र पहली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियाँ हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक और अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो देखिए यहाँ आपको चित्र दिया गया है, इसमें आपको चार गलतियाँ ढूंढनी है। ये देखिए एक टोपी पे गलती है, है ना, यहाँ इनके मुंह में गलती है, ठीक है, यहाँ इनके बैग में भी गलती है। इसके बाद इस बच्चे का जो ये है इसमें भी गलती है, इस कटोरे में भी गलती है, है ना, यहाँ इनके शूज़ में भी गलती है। तो इस तरह से और बहुत सारी गलतियाँ होंगी, अगर आप लोग देखेंगे तो आपको और भी गलतियाँ मिल जाएंगी। मेनली आपको चार चाहिए थी तो मैंने इतनी आपको बता दी है, आप इसे कर सकते हैं। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। अपनों का जन्मदिन 2021 का आखिरी महीना दिसंबर चल रहा है। क्या दिसंबर में आपके घर में किसी का जन्मदिन आता है? अगर आता है तो किसका और कौन सी तारीख को? तो भाई मेरे तो पापा का जन्मदिन आता है, मैंने लिख दिया पापा का आता है। और कौन सी तारीख को आता है? तो आता है पंद्रह दिसंबर को। कब आता है? पंद्रह दिसंबर। ठीक है, अब आपको ऐसे लिखना है कि आपके घर में दिसंबर का बर्थडे, किसी का बर्थडे आता है, अगर आता है तो आप यहाँ पे उनका नाम लिखेंगे कि कौन है वो, और उसके बाद यहाँ पे उनकी डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है, आइए पता लगाते हैं कि आपके परिवार के सदस्यों के जन्मदिन किस महीने में आते हैं। आप अपने परिवार के किन्हीं पंद्रह सदस्यों को चुन लें। ठीक है, अब आप पंद्रह सदस्यों को चुनें और उसके बाद पता लगाएं। अपने आप अपने चाचा, मौसी, दोस्त आदि भी चुन सकते हैं। ठीक है, जिसको आप चाहें उसको आप चुन सकते हैं। उनके जन्मदिन साल के किस महीने में आते हैं उनसे पूछकर क्या करना है, नीचे दिए गए टेबल में लिखना है। ठीक है, अंत पे आप अपने जन्मदिन का महीना भी टेबल में क्या करेंगे, टैली मार्क्स के रूप में दिखाएंगे। तो चलिए करते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए जनवरी में किसका बर्थडे आता है, तो यहाँ पे मान लीजिए दो लोगों का आता है तो दो टैली मार्क्स लगाएंगे, यहाँ लिख देंगे दो लोग। फरवरी में आता है मान लीजिए तीन लोगों का, तो आप यहाँ तीन लिख देंगे। मार्च में एक का आता है, अप्रैल में ज़ीरो किसी का भी नहीं आता है ना, मई में दो का आता है, जून में दो का आता है। इस तरह से जितने का जहाँ आता है आप वहाँ पे टैली बार लगा के उसको बना सकते हैं। ठीक है, जितने लोग आपसे कहेंगे कि भाई मेरा यहाँ यहाँ इतनी तारीख को आता है और मतलब इस इस महीने में आता है, तो आप उसको उस हिसाब से यहाँ पे लिख लेंगे। ठीक है, अब इसी तरह से जो आप ये टेबल फिल करेंगे इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको आंसर देना है। तो यहाँ देखिए लिखा है, क्या आपने सभी सोलह लोगों की टैली मार्क्स बना ली, गिनिए और जोड़िए। यानी अगर आपसे सोलह लोग कहे गए हैं तो आप सोलह बताइए, कितने लोगों की आपने बताई है। अगर आपने सोलह की बना ली तो आप लिख लीजिए हाँ बना ली है। ठीक है, इसमें आप अपने दोस्त, अपने टीचर जिसको चाहें ले सकते हैं।
अब नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जैसे पहला प्रश्न लिखा है, किस महीने में सबसे ज़्यादा लोगों के जन्मदिन आते हैं? मान लीजिए अगस्त में सबसे ज़्यादा लोगों के जन्मदिन आए, तो आप यहाँ लिख दीजिए अगस्त। है आसान। इसी के बाद अगला लिखा है, किस महीने में सबसे कम लोगों के जन्मदिन आए? अभी हमने पढ़ा था कि मान लीजिए अप्रैल में ज़ीरो है, तो आप लिख लीजिए अप्रैल, भाई अप्रैल में ज़ीरो है, ठीक है। या यहाँ पे लिखा है कि सॉरी हाँ, तो अब यहाँ लिखा है कम, सबसे कम, ज़ीरो नहीं बताना, सबसे कम जो जिसमें सबसे कम हो। उसके बाद यहाँ बताया ऐसा भी कोई महीना है जिसमें किसी का भी जन्मदिन नहीं आता, तो आप यहाँ लिख देंगे हाँ भाई अप्रैल है, हमने जो बनाया, ठीक है। आप अपने टेबल के अकॉर्डिंग या टेबल बनाएंगे उसके अकॉर्डिंग इसको फिल करेंगे, ठीक है। चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.